सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Manoj Kumar Saini Parishkar world में आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग भारत के भूगोल में भारत के जो भौतिक प्रदेश हैं उसमें से भारत में महान मैदान, थार का मरुस्थल, प्रायद्वीपीय पठार, तटीय मैदान और द्वीप समूह के बारे में आज चर्चा करेंगे। इनमें से कभी-कभी एक प्रश्न पूछ लिया जाता है और भारत की राजधानियों के बारे में भी, जो राज्यों की राजधानियां हैं, केंद्र शासित प्रदेशों की राजधानियां हैं, उनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो इससे संबंधित प्रश्न पिछले कांस्टेबल के एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो आइए देखते हैं, प्रारंभ करते हैं कि पहला जो प्रश्न है हमारा कांस्टेबल 2009 में आया। इसमें पूछा गया हैदराबाद, आंध्र प्रदेश, ऐसे ही पणजी और क्वेश्चन मार्क दिया गया कि पणजी, तो हैदराबाद जैसे आंध्र प्रदेश की राजधानी है, पणजी किसकी राजधानी है ये पूछा गया। तो इन चार राज्यों में से हमको बताना है, केंद्र शासित प्रदेशों में से बताना है कि किसकी राजधानी है। दूसरा प्रश्न है कांस्टेबल 2009 में ही उत्तराखंड राज्य की राजधानी है। तो देखिए साथियों, शिमला, देहरादून, नैनीताल और मनाली में से हमें उत्तराखंड की राजधानी बतानी थी। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों में से कांस्टेबल 2009 में ही एक प्रश्न आया, निम्न में से कौन सा शहर विसंगत है? हैदराबाद, अहमदाबाद, भोपाल और ईटानगर। तो इनमें से देखिए दोस्तों, तीन तो राजधानी नगर है और एक वैसे नगर है, प्रसिद्ध नगर है। तो इसमें से आंसर हमको विसंगत वाला देना था। चलते हैं साथियों अब भारत के महान मैदान पर। तो भारत का जो महान मैदान है साथियों, ये उत्तर में हिमालय पर्वत और दक्षिण के अंदर प्रायद्वीपीय पठार के मध्य के अंदर स्थित है, यानी प्रायद्वीपीय पठार के उत्तर में और हिमालय के दक्षिण में स्थित है। हिमालय से निकलने वाली और तिब्बत के पठार से निकलने वाली नदियों और उनकी सहायक नदियों के द्वारा निक्षेपित जलोढ़ मिट्टी, कंकर, पत्थर, बजरी आदि से ये निर्मित हुआ है। तो इसको देखें दोस्तों कि ये जो महान मैदान है उसका क्षेत्रफल सात लाख वर्ग किलोमीटर है भारत में, जबकि इस महान मैदान का विस्तार पाकिस्तान में भी है जो सिंधु और उसकी सहायक नदियों द्वारा बनाया गया है, और बांग्लादेश में भी है। तो इसका हम ध्यान दें, महान मैदान का विस्तार जो है वो दूसरे देशों में भी है, लेकिन हमें भारत के भूगोल में भारत का महान मैदान पढ़ना है। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, ये जो महान मैदान बना हुआ है ये सिंधु और उसकी सहायक नदियों द्वारा, गंगा और उसकी सहायक नदियों द्वारा और ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बना हुआ है। तो इन तीन अपवाह तंत्रों के द्वारा तीन देशों में मुख्य रूप से ये मैदान विस्तृत हैं।
जबकि ये तिब्बत के पठार में दोनों नदियां ब्रह्मपुत्र और सिंधु एक सकड़ी घाटी में बहती हुई आती हैं, जिससे वहां पर मैदान का निर्माण, कोई विशाल मैदान या चौड़े मैदान का निर्माण नहीं हुआ है। तो तीन देशों के अंदर, पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश के अंदर इस मैदान का विस्तार मिलता है। तो आइए देखते हैं भारत का जो विशाल मैदान है, जो महान मैदान है, उसको हम आगे चर्चा करें। तो आइए दोस्तों, इसके अंदर देखिए, जब नदियां पर्वतों से निकल करके और मैदानी भागों में आती है तो मैदानों के अंदर जैसे ही आते ही नदी का ढाल कम हो जाता है और ढाल कम होने से उनकी वहन क्षमता, मलबे को लेकर आगे बढ़ने की क्षमता कम हो जाती है। अतः पर्वत पदीय भागों के अंदर जो भी मोटे कंकड़, पत्थर, बजरी नदी के साथ बह करके आते हैं पर्वतीय क्षेत्रों से, वो आकर के यहां पर पर्वत पद के भागों में, यानी पर्वत के पैरों के पास जहां मैदान और पर्वत मिलते हैं, वहां पर निक्षेपित हो जाते हैं। एक मलबे का ढेर निक्षेपित हो जाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, भावर प्रदेश। तो ये भावर प्रदेश नदी के उस भाग पर निक्षेपित होता है या बनता है जहां पर नदी जो है उसका वेग कम हो जाता है और इसकी कैरिंग कैपेसिटी यानी वहन क्षमता कम हो जाती है, तो नदी मोटे कंकड़ पत्थरों को वहीं छोड़ देती है। और इस भावर प्रदेश के अंदर मेन क्या है कि नदियां जो है वो भावर प्रदेश के पत्थरों के बीच में से होकर के नीचे से बहती है। ऊपरी भाग में नदियां दिखाई नहीं देती, पानी दिखाई नहीं देता, केवल वर्षा के समय ही कुछ पानी ऊपर से बहता हुआ दिखाई देता है। तो इसमें नदियां लुप्त हो जाती हैं यहां पर आकर, और फिर अगले वाले जो प्रदेश आता है भावर प्रदेश से आगे तराई रीजन, वहां पर पुनः प्रकट होती हैं। तो इसके अंदर विशेष बात क्या है कि कृषि हेतु ये उपयुक्त नहीं होता, क्योंकि यहां पर बारीक मिट्टी का अभाव होता है और मोटे कंकड़ पत्थर बजरी आदि रहते हैं और लंबी जड़ों से युक्त वृक्ष ही यहां पर उग पाते हैं कभी कभी, बाकी अन्यथा ये वृक्ष रहित वनस्पति रहित रहता है। तो चलिए आगे चलें। इससे आगे वाला भाग जो है तराई कहलाता है, जैसा मैंने पिछली स्लाइड में भी बताया। तो देखिए, हिमालय से निकलकर जो नदियां आ रही है, यहां से लेकर ये वाला प्रदेश जो है, ये तो है भावर प्रदेश जो कि पर्वत पदीय भाग में, इससे वापस नदियां पुनः वापस धरातल पे प्रकट होने लगी, तो इसके आगे का पूरा दक्षिणी भाग तराई प्रदेश कहलाता है, जहां पर जलोढ़ पंख में से या जो ढेर बना है उसमें से नदियां कई धाराओं के रूप में निकल करके आगे की ओर आ जाती हैं। तो भावर के दक्षिणी भाग के अंदर पूरा शिवालिक पर्वत श्रृंखलाओं के समानांतर भावर प्रदेश के दक्षिणी भाग में जो है तराई प्रदेश स्थित है। और यहां पर दलदलीय क्षेत्र हैं, यहां पर बहुत सारे मच्छर और कीड़े मकोड़े पलते हैं, लेकिन वर्तमान में जनसंख्या दबाव के कारण इन दलदलीय क्षेत्रों को पाट करके और कृषि क्षेत्रों में बदल दिया गया है। नेपाल के अंदर और भारत के उत्तराखंड और भारत के उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिमी बंगाल आदि राज्यों के अंदर ये वाला प्रदेश पाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं।
इसके बाद बाढ़ का मैदान आ जाता है और बाढ़ के मैदान में जहां प्राचीन काल के अंदर जो जलोढ़ मिट्टी निर्मित हुई है, जब नदियों में अथाह पानी आता था और बहुत चौड़े क्षेत्र के अंदर नदियां बहती थी, उस समय जो मिट्टी का निक्षेपण हुआ, जो जलोढ़ मिट्टी का निक्षेपण हुआ, जिसको दोमट मिट्टी भी हम कहते हैं, तो उससे बांगड़ प्रदेश बना है। विशेष ध्यान देने की बात यह है कि वर्तमान में इस बांगड़ प्रदेश की मिट्टी के पास तक पानी नहीं पहुंचता है बाढ़ का, तो यानी बाढ़ का पानी यहां पर अब वर्तमान में नहीं पहुंचता। प्राचीन काल के अंदर नदी के द्वारा जमाई गई मिट्टी है ये। तो इस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, ये वाला जो क्षेत्र है जहां बाढ़ का पानी नहीं पहुंचता, जिसे हम कहते हैं बांगड़ प्रदेश, और वर्तमान में ये कृषि के लिए बहुत ही उपयुक्त क्षेत्र होते हैं। इसके बाद देखें जहां पर नदी में बाढ़ का पानी पहुंचता है प्रतिवर्ष और एक नवीन जलोढ़ मिट्टी की परत प्रतिवर्ष जम जाती है, उसे हम कहते हैं खादर प्रदेश। तो प्रतिवर्ष बाढ़ का पानी जिस जिस क्षेत्र में आ रहा है उस उस क्षेत्र के अंदर पानी के साथ आई हुई मिट्टी की एक परत नवीन जम जाती है, जिसके अंदर खनिज, मुख्य खनिज पदार्थ जो पहाड़ों से आ रहे हैं उस वो मिले हुए रहते हैं और कुछ मात्रा में ह्यूमस आदि मिला हुआ रहता है। तो ये नदी घाटी मैदानों के अंदर काफी उपजाऊ प्रदेश होता है, क्योंकि प्रतिवर्ष नवीन मिट्टी मिलती रहती है और ये कृषि के लिए भी बहुत उपयुक्त स्थान होता है, जैसे चावल, गेहूं, गन्ना आदि यहाँ पर अच्छा उगाया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। विशाल मैदान का यदि हम बात करें तो विशाल मैदान जो भारत के अंदर स्थित है वो नदियों के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है, जिसे कहते हैं हम पंजाब का मैदान। ये सिंधु, सतलज और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाया गया है। दूसरा है गंगा का मैदान, ये गंगा नदी और उसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाया गया है। इसी तरीके से हम देखें तीसरा भाग महान मैदान का, वो है ब्रह्मपुत्र का मैदान। तो ये असम के अंदर विशेष रूप से फैला हुआ है और ब्रह्मपुत्र और उसकी सहायक नदियों के द्वारा निर्मित हुआ है। चलिए इसको एक एक लेके देखते हैं। तो सबसे पहले देखें हम पंजाब का मैदान। तो पंजाब का मैदान जो है सिंधु और उसके नीचे झेलम, चिनाब, रावी, व्यास और सतलज नदियों के द्वारा बनाया गया है। और ये जो मैदान है भारत के अंदर दक्षिणी जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान तक आ रहा है। राजस्थान के अंदर सिंधु की जो सहायक नदी है वो तो नहीं है, लेकिन घग्गर नदी जो प्राचीन काल में सिंधु की सहायक नदी रही होगी वो घग्गर नदी जरूर आती है। तो ये घग्गर नदी जो है इसका पानी पहले अरब सागर तक पहुंचा करता था, तो ये भी अरब सागर का अपवाह तंत्र है और इस नदी का भी योगदान जो है पश्चिमी जो सिंधु सतलज का मैदान है उसको बनाने में है। तो ये हमें ध्यान देना है कि सिंधु सतलज का मैदान कितने राज्यों में विस्तृत है, तो जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के अंदर फैला हुआ है। तो इसको ये ध्यान देना है। और ये पूरा भाग इसको अलग करने वाली जो नदी, जो क्षेत्र है वो है पोटवार की उच्च भूमि। तो पोटवार बेसिन का जो उच्च भाग है ये गंगा मैदान को सिंधु के मैदान से अलग करता है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखें दोस्तों, जो ये पंजाब का मैदानी भाग है, इसके अंदर दो नदियों के बीच के क्षेत्र को, जो बीच वाली भूमि होती है दो नदियों के बीच वाली, उसे हम दोआब कहते हैं। और इन नदियों के नाम पर इन दोआबों के अलग अलग नाम दिए गए हैं। तो इसमें देखिए दोस्तों, जैसे सबसे पहले ऊपर हम बात करें तो सिंधु नदी, ये तिब्बत से प्रवाहित होती हुई जम्मू कश्मीर से पाकिस्तान में जाती है। तो सिंधु नदी और झेलम नदी के बीच का भाग जो है उसको कहते हैं सिंध सागर दोआब। तो इसको ध्यान देना है, सिंध सागर दोआब किन दो नदियों के मध्य है, सिंधु और झेलम के मध्य है। फिर दूसरा दोआब हम देखें जिसको कहते हैं चाज दोआब। तो ये चाज दोआब जो है वो झेलम नदी जो उत्तरी भाग में है और दक्षिणी भाग के अंदर जो चिनाब नदी है उसके मध्य में जो भूमि है उसको चाज दोआब कहते हैं। इसके बाद देखें दोस्तों तो ये चिनाब नदी उत्तरी भाग में और रावी नदी दक्षिणी भाग में है, इसके मध्य की भूमि को हम कहते हैं रेचना दोआब। तो इन नदियों को भी ध्यान रखना है और नाम भी ध्यान रखना है। नीचे दक्षिण में सतलज नदी है, उत्तर में व्यास नदी है, इसके बीच की भूमि को हम कहते हैं बिष्ट दोआब। तो इससे संबंधित प्रश्न कई बार पूछे गए हैं कि बिष्ट दोआब कौन सी दो नदियों के मध्य स्थित है, या जैसे रावी और चिनाब के मध्य कौन सा दोआब स्थित है, नाम भी पूछा जाता है और नदियों को भी पूछा जाता है। तो दोनों को हमें विशेष ध्यान देना है। इसी तरीके से हम देखें रावी और व्यास के मध्य जो दोआब है वो है बारी दोआब। तो ये हमको ध्यान देना है कि जो जिन जिन नदियों के मध्य दोआबी क्षेत्र है उसको हम ध्यान दें कि इसका नाम क्या क्या है। ठीक है, चलते हैं आगे। अब देखते हैं मध्यवर्ती मैदान जो कि गंगा का मैदान है। तो गंगा का मैदान यमुना नदी के मैदान से लेकर चंबल को सम्मिलित करते हुए और पूर्वी भाग के अंदर तीस्ता नदी तक का भाग फैला हुआ है। इसके जो लंबाई है वो 1400 किलोमीटर है और चौड़ाई 300 से 400 किलोमीटर है। पश्चिमी भाग में इसकी चौड़ाई अधिक है, पूर्वी भाग में इसकी चौड़ाई कम है। इस गंगा के मैदान को तीन भागों के अंदर बांटा जाता है। इसको देखें हम, जो ऊपरी गंगा का मैदान है ये दिल्ली से लेकर इलाहाबाद तक 550 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है और गंगा व यमुना के मध्य स्थित है। तो गंगा और यमुना के मध्य वाला जो भूमि है उसको गंगा यमुना दोआब के नाम से या ऊपरी गंगा के मैदान के नाम से जाना जाता है। इस मैदान के अंदर कौन कौन सी नदियां प्रवाहित होकर आ रही हैं तो देखते हैं। सबसे पहले पश्चिम में यमुना है, फिर गंगा है, फिर रामगंगा, शारदा, गोमती, घाघरा और चंबल नदी है। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, चंबल नदी दक्षिण से आ रही है जो यमुना में मिलती है, और यमुना नदी और गंगा नदी के मध्य जो विभिन्न सहायक नदियां हैं उनने मिलकर के इस मैदान का निर्माण किया है, जिसको गंगा यमुना दोआब भी कहते हैं और गंगा का ऊपरी मैदान भी कहते हैं।
इस मैदान का जो विस्तार है वो देखिए दोस्तों, हरियाणा में यमुना नदी के होते हुए, फिर दिल्ली, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के अंदर इसका विस्तार मिलता है, क्योंकि मध्य प्रदेश से भी चंबल, केन, बेतवा आदि नदियां इस, इस मैदान के अंदर प्रवाहित हो रही है। चलिए अगला मैदान देखते हैं। तो मध्यवर्ती मैदान का अगला भाग जो कि इलाहाबाद से लेकर बिहार में भागलपुर तक है, वो कहलाता है गंगा का मध्यवर्ती मैदान। इसके अंदर दोस्तों घाघरा नदी, गंडक नदी, कोसी नदी, सोन नदी और टॉन्स नदियां प्रवाहित होती हैं। इसके अंदर देखिए दोस्तों, जो सोन नदी है वो दक्षिणी भाग से विंध्याचल से निकलकर अमरकंटक की पहाड़ियों के पास से निकल करके आती है, और टॉन्स नदी भी दक्षिणी भाग से उत्तरी भाग की तरफ प्रवाहित होती है, जबकि अन्य नदियां जो नदियां हैं घाघरा, गंडक और कोसी, ये हिमालय से निकल करके आती हैं। तो ये समस्त नदियां इस मध्यवर्ती गंगा के मैदान का निर्माण करती हैं। इसके अंदर देखें दोस्तों कि ये कौन-कौन से राज्यों में विस्तृत है। तो इसके अंदर देखिए पूर्वी उत्तर प्रदेश, उसके बाद बिहार, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, इन राज्यों के अंदर इसका विस्तार मिलता है। अब ये देखें दोस्तों कि उत्तर प्रदेश के कुछ भाग को अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जिसके अंदर उत्तर प्रदेश के उत्तरी और मध्यवर्ती भाग को रुहेलखंड का मैदान कहते हैं, जो कि गंगा नदी के पूर्व के अंदर स्थित है, तथा पूर्वी भाग को, जो उत्तर प्रदेश का ही सबसे पूर्वी भाग है, उसको अवध का मैदान कहते हैं। तो उत्तर प्रदेश के अंदर ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश जो गंगा और यमुना के बीच में है, उसको ऊपरी गंगा का मैदान कहते हैं। उसके बाद यदि हम देखें गंगा से आगे तो रुहेलखंड का मैदान है और अवध का मैदान है। इसका मतलब उत्तर प्रदेश में ही तीन मैदान स्थित है गंगा के यमुना के, ऊपरी गंगा यमुना का मैदान, फिर रुहेलखंड का मैदान और फिर अवध का मैदान। तो इस तरीके से हमें ध्यान देना है कि उत्तर प्रदेश में भी इसको तीन भागों में बांटा गया है। फिर कोसी नदी जो बिहार के अंदर बहती है और विस्तृत मैदान का निर्माण करती है और हर वर्ष अपना मार्ग बदल लेती है। तो जिस जगह से बह रही है अगले वर्ष दूसरी जगह से बहने लगती है और बाढ़ का प्रकोप लाती है, इसीलिए इसको बिहार का शोक भी कहते हैं। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, ये मैदान जो है वो 600 किलोमीटर पूर्व से पश्चिम की ओर लंबा है और उत्तर से दक्षिण की ओर 330 किलोमीटर लगभग चौड़ा है। तो इसको ध्यान देना है कि जो मध्यवर्ती मैदान है वो यहां से लेकर और इस भाग तक, बिहार के पूर्वी भाग में भागलपुर है, वहां तक ये स्थित है। चलिए अब देखते हैं गंगा का निचला मैदान। तो इसके अंदर देखें दोस्तों, तो गंगा का निचला मैदान जो है वो भागलपुर से लेकर जो बांग्लादेश के अंदर ब्रह्मपुत्र का नाम है जमुना नदी, वहां तक स्थित है। तो इसके अंदर देखिए निचला मैदान बिहार का पूर्वी भाग है, पश्चिमी बंगाल का अधिकांश भाग है, सुंदरवन का डेल्टा है और बांग्लादेश के अंदर भी स्थित है। तो इस भाग के अंदर तिस्ता नदी, जलढाका नदी, टोरसा नदी, भागीरथी और हुगली वितरिकाएं और दामोदर नदी जो है वो प्रवाहित होती है। यहां पर भागीरथी और हुगली ये गंगा नदी से अलग हुई धाराएं हैं जिनको हम वितरिकाएं कहते हैं।
किताबों के अंदर इनके आगे भी नदियां लिखा हुआ है नाम, लेकिन वास्तव में ये वितरिकाएं हैं, क्योंकि जो धारा डेल्टा के पास में नदी से अलग होकर प्रवाहित होने लग जाती है उसे हम क्या कहते हैं? वितरिका, ना कि नदी। तो उसको हम ध्यान देना है हमको कि भागीरथी और हुगली यहां पर वितरिका है, बाकी शेष सभी नदियां हैं। इसका विस्तार पूर्वी बिहार, पश्चिमी बंगाल और उत्तरी ओडिशा के अंदर स्थित है। इसको देखें दोस्तों तो ये जो निचला मैदान है वो 580 किलोमीटर लंबा और 200 किलोमीटर चौड़ा है। विशेष रूप से इस मैदान के अंदर बिल्कुल बारीक कांप मिट्टी का विस्तार है, जहां पर चावल की खेती बहुत अच्छी होती है, क्योंकि इसकी जल धारण क्षमता बहुत अधिक अच्छी है और उपजाऊपन भी बहुत अधिक है। तो यहां पर वर्ष में तीन बार फसलों की जो खेती की जाती है वो तीनों ही फसलें चावल की लेते हैं, अमन, ओस और बोरो। चलिए आगे चलते हैं। निचले मैदान के अंदर कुछ स्थान जो कि दलदलीय हैं, निचले भाग हैं और पानी भरा रहता है, तो उनके अलग अलग नाम हैं। जैसे हम पहले देखें बिल, तो बिल तो हम देखते हैं राजस्थानी लोग कि चूहा या सांप या जो भी खोदते हैं बिल, वो एक धरती के अंदर एक छेद होता है जिनका घर होता है वो, लेकिन यहां पर बिल का मतलब कुछ और है। आइए देखते हैं। तो बिल का मतलब है विसर्प भूमि, जो पश्चिमी बंगाल के अंदर निचली दलदलीय भूमि है, जहां वर्ष में कई समय तक, कई महीनों तक पानी भरा रहता है और दलदलीय क्षेत्र है, उनको बिल कहते हैं। तो इसको ध्यान देना है, बिल का मतलब चूहे का बिल नहीं है। यहां पर दलदलीय भूमि को पश्चिमी बंगाल में जो है गंगा के मैदान के अंदर बिल कहा जाता है। उसके बाद देखें राढ़ प्रदेश, तो जो राढ़ प्रदेश है वो सपाट समतल निम्न भूमि का क्षेत्र है। तो सपाट समतल निम्न भूमि का क्षेत्र जहां बाढ़ का मैदान प्रतिवर्ष पानी ले आता है, वो क्षेत्र भी राढ़ प्रदेश कहलाता है, खादर प्रदेश नहीं। इसका मतलब पश्चिमी बंगाल का खादर प्रदेश वाला भाग ही क्या कहलाएगा? राढ़ प्रदेश। चलिए आगे चलते हैं। अब कुछ और तथ्य देखें जो कि सुंदरवन डेल्टा के अंदर हमें दिखाई देते हैं। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, गंगा और ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा है उसे हम सुंदरवन डेल्टा कहते हैं, जो कि भारत के अंदर उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में फैला हुआ है। तो इसको देखिए दोस्तों, डेल्टा के अंदर जो ऊंचा स्थान है जहां ज्वार की लहरें, उच्चतम ज्वार की लहरें या दीर्घ ज्वार की लहरें भी नहीं पहुंच पाती और सूखा बना रहता है डेल्टा का भाग, वहां पर बस्तियां बस जा, बस जाती हैं और उसको हम क्या कहते हैं? चर प्रदेश। चर से यहां के यहां मतलब ये नहीं है कि पशुओं को चरने के लिए कह रहे हैं हम, नहीं, कतई नहीं। तो डेल्टाई प्रदेश के अंदर जो शुष्क भाग है जो काफी ऊंचा हो गया है, बाढ़ के समय मिट्टी का निक्षेपण काफी ऊंचाई तक हो गया और वर्तमान में जहां बस्तियां बस गई है, ऐसे शुष्क प्रदेश को डेल्टा के अंदर चर प्रदेश कहा जाता है और विशेष रूप से सुंदरवन के डेल्टाई क्षेत्र में। चलिए आगे चलते हैं।
ब्रह्मपुत्र का मैदान। तो अब देखिए भारत के महान मैदान का तीसरा और अंतिम मैदान हम बात करें तो ये जो ब्रह्मपुत्र का मैदान है असम के अंदर सदिया से लेकर और बांग्लादेश के पास धुबरी तक फैला हुआ है। ये जो मैदान है इसकी लंबाई 650 किलोमीटर है और चौड़ाई लगभग 100 किलोमीटर है। तो ये लंबा तो ज्यादा है, चौड़ा बहुत कम है। इसका मतलब ये असम घाटी के अंदर मेघालय का पठार दक्षिणी भाग में और उत्तरी भाग में हिमालय है, उसके मध्य में फैला हुआ है। और इस मैदान के अंदर ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर काफी चौड़ाई में बहती है कुछ जगहों पर, तो नदी के बीच में टापू बन गए हैं दो, जो विश्व के अंदर नदी के मध्य में सबसे बड़े टापू के रूप में भी जाने जाते हैं। पहला टापू का नाम है माजुली, जो कि असम के अंदर एक जिला भी बना दिया गया है। इसका मतलब उस नदी के मध्य में जो टापू बना उसको एक जिले का नाम दे दिया गया है और जिले का उसके अंदर प्रशासन चलता है। तो माजुली द्वीप जो है वो नदी के मध्य में बना हुआ है और विश्व का सबसे बड़ा नदी के मध्य में बना हुआ द्वीप है। और इसके बाद बांग्लादेश से पहले दूसरा द्वीप है पिकॉक द्वीप। ये छोटा द्वीप है लेकिन नदी के मध्य में बना हुआ है। तो दोनों के नाम हमें ध्यान रखने हैं, इसके नाम पूछे जा सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। थार का मरुस्थल। देखिए दोस्तों, अनेक किताबों में थार के मरुस्थल को भी महान मैदान का ही हिस्सा माना गया है, लेकिन एनसीईआरटी के अंदर और राजस्थान बोर्ड की किताबों के अंदर इस थार के मरुस्थल का वर्णन मैदान के साथ साथ ही अलग से कर रखा है, ये ध्यान देना है। तो थार का जो मरुस्थल है, क्योंकि यहां पर बालू का रेत के टीले पाए जाते हैं और कुछ जगहों पे समतल मैदान भी पाया जाता है, है तो ये नदियों के द्वारा निक्षेपित और पवन के द्वारा निक्षेपित मिट्टी का क्षेत्र है जो लगभग लगभग समतल है, लेकिन बालू का स्तूपों के कारण ये एक अपनी अलग पहचान रखता है। तो इसको हम देखें तो पश्चिमी भाग के अंदर ये किस किस क्षेत्र में फैला हुआ है, तो इसको देखिए दोस्तों, ये गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब, ये तो भारत के अंतर्गत जो राज्य हैं वो फैला हुआ है। इसके साथ साथ पाकिस्तान का सिंध और पंजाब प्रांत जो है उसमें भी ये मरुस्थलीय प्रदेश फैला हुआ है। ये दक्षिणी पश्चिमी पवनों के साथ जो तटीय क्षेत्र से नमक और बालू रेत उड़ा के लाती है, वो इस मैदानी क्षेत्र के अंदर धीरे धीरे निक्षेपित होती गई और वर्तमान में ये जो है मरुस्थलीय रूप धारण कर लिया इसने। तो यहां पर लवणों की मात्रा या नमक की मात्रा ये दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी पवनों के साथ जो कच्छ का क्षेत्र है इससे उड़ करके और तटीय क्षेत्र है इससे उड़ करके आई है।
वैसे ऐसा माना जाता है कि थार के मरुस्थल का जो विस्तार है वो वास्तव में टेथीज महासागर का ही भाग था। धीरे धीरे कुछ जलवायु परिवर्तन हुए और मुख्य कारण जो मानव के द्वारा कारण है वो कारण है कि यहां पर अति पशुचारण हुआ, यानी बहुत अधिक पेड़ों को काटा गया, घासों को पशुओं के द्वारा चराया गया, तो इस क्षेत्र के अंदर मरुस्थलीय दशाएं व्याप्त हो गईं। तो इसको ध्यान देना है कि सबसे मुख्य कारण क्या है इस थार मरुस्थल के विकास का, अति पशुचारण। दूसरा मुख्य कारण जलवायु परिवर्तन और वर्षा की कमी और वन विनाश। चलिए आगे चलते हैं अगले तथ्यों पर। तो देखिए दोस्तों, थार के मरुस्थल के अंदर कुछ खास बातें हमको ध्यान देनी है। सबसे पहली बात यहाँ की चट्टानें। तो देखिए इसके अंदर ऊपरी भाग के अंदर तो पवन द्वारा और नदियों द्वारा निक्षेपित मिट्टी है और लवण है, लेकिन इसके नीचे प्राचीन काल की गोंडवाना युग की चट्टानें हैं। इसका मतलब ये प्रायद्वीपीय भारत के आगे की प्लेट थी जो कि प्रायद्वीपीय भारत के साथ आगे की ओर आई है। इसका मतलब यहाँ पे नीचे प्राचीनतम चट्टानें जो कि आग्नेय और कायांतरित चट्टानें होती है वो निक्षेपित है, यहाँ पर मिलती है। और धरातल के ऊपर नदियों द्वारा लाई गई जलोढ़ मिट्टी, पवन द्वारा लाई गई दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी पवनों के द्वारा लवणीय बालू मिट्टी का निक्षेप मिलता है। इसके बाद देखें दोस्तों, एक शब्द आता है तल्ली और ढाड़। तो ये होता क्या है, ये उत्तर पश्चिमी राजस्थान और दक्षिणी पश्चिमी पंजाब के अंदर बालू का टीलों के मध्य जो गर्त बन जाते हैं और उन गर्तों के अंदर जो पानी भर जाता है वर्षा के समय, उसको हम ढाड़ या तल्ली कहते हैं। तो इसको ध्यान देना है कि दक्षिणी पश्चिमी जो फिरोजपुर और ये जिला है पंजाब का, उस क्षेत्र के अंदर इसको विशेष रूप से तल्ली कहते हैं। और नीचे यदि हम आए राजस्थान के अंदर तो इसको क्या कहते हैं, या तो सर कहते हैं, जैसे गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर के क्षेत्रों में, और, और जैसलमेर और इधर की तरफ आए तो इसको रण कहते हैं, जैसे सर का सर, लूणकरण सर। तो ये तालाबों के नाम के आधार पर है। ऐसे ही पोकरण, तो रण कहते हैं जहां पर वर्षा का पानी इकट्ठा हो गया और गांव बस गया, तो उस क्षेत्र को रण और सर और तल्ली और ढाड़ के नाम से जाना जाता है। इसके बाद देखिए एक विशेष बात है कि बाड़मेर और जैसलमेर के अंदर इस थार मरुस्थल में ही एक राष्ट्रीय अभ्यारण्य बना रखा है हमने, यानी सेंचुरी बना रखी है। उसका नाम है राष्ट्रीय मरु उद्यान, लेकिन ये नेशनल पार्क नहीं है, ये क्या है, अभ्यारण्य है। इसके अंदर जैसलमेर के अंदर जो आकल गांव है उसके पास प्राचीन काल के लकड़ी के अवशेष मिलते हैं, यानी प्राचीन काल के लकड़ी जो पत्थर बन गई उसके अवशेष मिलते हैं, जो कि बहुत प्राचीन है। ऐसा माना जाता है कि ये क्षेत्र जो था वो शंकुधारी वनों से आच्छादित था पहले, और वो शंकुधारी वन के तने जो दब गए यहाँ पर, तो वो पत्थर के रूप में बदल करके आज हमको यहाँ पर प्राप्त होते हैं। आकल वुड फॉसिल पार्क हमारे राष्ट्रीय मरु उद्यान के अंदर स्थित पर्यटन केंद्र है, जहां पर प्राचीन काल के लकड़ी के अवशेष देखे जा सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं।
संभावित प्रश्नों पर। तो जो कुछ हमने अभी तक पढ़ा है उसमें से देखते हैं किस प्रकार के प्रश्न बनते हैं। तो यह है हमारा पहला प्रश्न, रेचना दोआब डैश नदियों के मध्य स्थित है। तो बताइए साथियों, इनमें से कौन सी नदियों के मध्य रेचना दोआब स्थित है? तो सिंधु और झेलम, बी है झेलम और चिनाब, सी है चिनाब और रावी, और डी है सतलज और रावी। तो बताइए किसके मध्य रेचना दोआब स्थित है? पहले पहले अक्षरों को लेके बनाया गया है, आइडिया लगाइए, हमने देखा भी था कौन सा है। यह है हमारा आंसर चिनाब और रावी। तो रेचना दोआब रावी और चिनाब को लेकर के बनाया गया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सुंदरवन डेल्टा में शुष्क भूमि जहां बस्तियां बस जाती हैं कहा जाता है। तो ये देखिए इसमें शब्द है चर, राड, बिल और बांगड़। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, जहां पर बस्तियां बस जाती है और डेल्टाई क्षेत्र होता है, डेल्टा तो बहुत निम्न भूमि होती है, ज्वार की लहरें आती रहती हैं, लेकिन जो क्षेत्र ऊंचा होगा वहां पर उसी जगह बस्ती बसेगी, और ऊंचे क्षेत्र को डेल्टाई क्षेत्र में क्या कहते हैं हम? ये देखिए आंसर है चर, तो इसको चर कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। देखिए अब प्रायद्वीपीय भारत का पठार, तो इससे पहले था हमारा महान मैदान, अब दूसरा मुख्य जो है आज का Topic है प्रायद्वीपीय भारत का पठार, जिससे हमारा दक्षिणी का जो भारत है वो उसका अधिकांश भाग बना हुआ है। तो इसको देखते हैं दोस्तों, गोंडवाना लैंड का भाग है ये, यानी यहां पर प्राचीनतम आग्नेय और कायांतरित चट्टाने हैं, अवसादी चट्टाने हैं, वो भी बहुत प्राचीन है। ये जो भाग है वो 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के अंदर भारत के दक्षिणी भाग में जो गंगा, यमुना और ब्रह्मपुत्र नदी के महान मैदान के दक्षिण में स्थित है, उस भाग को देखें तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, ये दक्षिणी पूर्वी राजस्थान से लेकर कन्याकुमारी तक 1800 किलोमीटर लंबाई में फैला हुआ है। ये देखिए यहां से लेकर ये 1800 किलोमीटर लंबाई के अंदर फैला हुआ है। जबकि इसकी चौड़ाई देखें तो इसके अंदर गुजरात से लेकर और बिहार और पश्चिमी बंगाल के क्षेत्र तक ये 1400 किलोमीटर लंबाई में फैला हुआ है। तो इस तरीके से देखें तो ये एक ब्रेक इसके अंदर आता है और इसका कुछ भाग जो है वो मेघालय तक भी जाता है, यहां तक, जो कि शिलोंग का पठार है। तो शिलोंग का पठार हिमालय का भाग नहीं है, इसका जो पूर्वी भाग है बीच में जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां हैं उन्होंने काट करके इस पठार को बंगाल की खाड़ी में डाल दिया है। लेकिन इसका अवशेष भाग जो पूर्व तक था, जो कि मेघालय के पठार या शिलोंग के पठार के नाम से जाना जाता है, यह भी इसी का भाग है। तो इसको विशेष ध्यान देना है कि मेघालय का पठार हिमालय का भाग नहीं है, यह है प्रायद्वीपीय भारत का भाग। तो चलिए आगे चलते हैं। अब प्रायद्वीपीय भारत के अंदर हम बात करें कि इसका विस्तार कौन कौन से राज्यों में है, तो देखिए दोस्तों, इसका विस्तार दक्षिणी पूर्वी राजस्थान, अरावली पर्वत सहित इसका पूरा भाग आ जाता है, यानी आधा राजस्थान लगभग इसके अंतर्गत आता है। इसके बाद देखिए गुजरात का भाग, मध्य प्रदेश, इसके साथ छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के साथ झारखंड, फिर ओडिशा, इसके बाद महाराष्ट्र, कर्नाटक, कर्नाटक के बाद तमिलनाडु और केरल का कुछ भाग इसके अंतर्गत आता है। तो ये मध्यवर्ती और दक्षिणी राज्यों के अंदर फैला हुआ पठारी प्रदेश है और इस पठारी प्रदेश का जो निर्माण है वो बेसाल्ट लावा की चट्टानों से, यानी क्रिटेशियस युग में वर्तमान से काफी पहले लावा उद्गार हुआ और उसके निक्षेपण की वजह से यहां पर बेसाल्ट की चट्टानें बनी और बाद में बेसाल्ट की चट्टानें टूटकर काली मिट्टी का विकास हुआ। तो इसको हम देखते हैं दोस्तों कि प्रायद्वीपीय पठार के अंदर विभिन्न नदियों ने इन पठारी भागों को अलग-अलग भागों में बांट दिया, जिसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो सबसे पहले देखें हम कि जो राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भाग के अंदर और मध्य प्रदेश के उत्तर पश्चिमी भाग के अंदर और उत्तरी भाग के अंदर फैला हुआ है वो है मालवा का पठार। दूसरा हम देखें तो हमारा जो मालवा का पठार है उसके उत्तर पूर्व में बुंदेलखंड का पठार है और बुंदेलखंड के पूर्व में जो है बघेलखंड का पठार है, जो कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के अंदर फैला हुआ है। इसके साथ देखिए दोस्तों, यहां पर जो है झारखंड, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिमी बंगाल का कुछ क्षेत्र के अंदर फैला हुआ है, वो है छोटा नागपुर का पठार। ये जो है खनिजों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पठार है और इसको भारत का रूर क्षेत्र भी कहते हैं और भारत के खनिजों का अजायब घर भी कहते हैं। तो इसको हम ध्यान देना है कि यहां पर प्राचीन चट्टानें जैसे ग्रेनाइट, आग्नेय चट्टान, नीस जो है कायांतरित चट्टान, शिस्ट वो कायांतरित चट्टान और बेसाल्ट ये भी आग्नेय चट्टान है। तो इस बेसाल्ट से टूटने से तो काली मिट्टी बनती है और इसमें बहुत सारे धात्विक खनिज भी पाए जाते हैं ऐसी चट्टानों में। तो हमको इसको ध्यान देना है कि कौन सा पठार कौन से राज्यों में स्थित है। चलिए आगे देखते हैं अन्य पठारों पर। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, जैसा मैंने बताया था कि बांग्लादेश के ऊपर मेघालय है और मेघालय का जो पठार कहलाता है वो शिलोंग का पठार भी कहते हैं। तो ये पठार प्रायद्वीपीय भारत का भाग है। तो यहां पर हम छोटा नागपुर पठार और इसके बीच में जो गैप बना है इसको कहते हैं राजमहल गारो गैप, क्योंकि यहां पर जो छोटा नागपुर का पठार है वहां राजमहल पहाड़ियां हैं और यहां पर गारो पहाड़ियां हैं। इसके बीच में जो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों ने काट करके जो दर्रा बना दिया उसको राजमहल गारो गैप के नाम से जाना जाता है। अब इसके अंदर देखें कि मेघालय के पठार के ऊपर तीन पहाड़ियां पाई जाती हैं, जिसको सबसे पश्चिम में है गारो पहाड़ियां, बीच में है वो है खासी पहाड़ियां और सबसे पूर्व के अंदर है वो जैंतिया पहाड़ियां। अब इनकी दिशा को भी देखें हम तो इनकी दिशा जो गारो पहाड़ियां हैं वो दिशा है ऐसे, फिर खासी पहाड़ियां हैं वो दिशा है ऐसे, और जो जैंतिया पहाड़ियां हैं वो है ऐसे। तो ये एक कीप की आकृति बना रही है। तो दक्षिण पश्चिम से मानसूनी पवनें जो आती हैं ये इस कीप आकृति में फंस करके अत्यधिक वर्षा करती है और विश्व का सबसे अधिक वर्षा करने वाला स्थान जो कि पहले चेरापूंजी था यहां पर, अब इसके पश्चिम में चौड़ी चोटी है खासी पहाड़ियों के ऊपर ही वो है मासिनराम। यहां पर विश्व की सबसे अधिक वर्षा होती है। बंगाल की खाड़ी से आर्द्रता लेकर दक्षिणी पश्चिमी जो मानसूनी पवनें इस कीपाकार पहाड़ियों के मध्य में पठार के ऊपर पहाड़ियां हैं, उसके अंदर फंस करके एकदम से ऊपर उठती हैं और अत्यधिक वर्षा करती हैं और 1100 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा होती है। जबकि राजस्थान के अंदर यदि हम औसत वर्षा की बात करें तो बावन सेंटीमीटर के आसपास है। तो बावन और 1100 सेंटीमीटर में कितना अंतर हो गया? तो विश्व की सबसे अधिक वर्षा खासी पहाड़ियों के अंदर मासिनराम नामक जगह पर आज वर्तमान में होती है। चलिए आगे चलते हैं प्रायद्वीपीय भारत के कुछ अन्य पठारों पर। तो देखिए दोस्तों, विशेष रूप से महाराष्ट्र के अंदर जो अजंता पहाड़ियां हैं उसके दक्षिण के अंदर जो है दक्कन का पठार है। ये विशेष रूप से मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र के अंदर फैला हुआ है। इसके बाद देखिए कर्नाटक का पठार, जिसको कन्नड़ पठार के नाम से भी जाना जाता है, तो ये कर्नाटक राज्य के अंदर फैला हुआ है। इसके बाद देखिए दोस्तों मैसूर का पठार, जो कर्नाटक और तमिलनाडु दोनों राज्यों में फैला हुआ है। इसके बाद तमिलनाडु का मालनद का पठार, तो ये पठार क्रमशः दक्कन के पठार का ही बेसाल्ट लावे का ही विस्तार है। इसके बाद देखिए इसके पूर्वी भाग के अंदर तेलंगाना का पठार, जो तेलंगाना का पठार है वो नया राज्य तेलंगाना और आंध्र प्रदेश दोनों में फैला हुआ है। और छत्तीसगढ़ में देखें इसके उत्तर पूर्व में तो वहां है दंडकारण्य पठार। तो इस तरीके से इन पठारों का क्रम हमको ध्यान देना है कि कौन-कौन से राज्यों में है। तो राज्यों के आधार पर प्रश्न बनता है कि दंडकारण्य पठार का विस्तार किस राज्य में है, तो इसका अधिकांश विस्तार है कहां पर? छत्तीसगढ़ में। चलिए आगे चलते हैं। तो देखते हैं साथियों प्रायद्वीपीय भारत की कुछ पहाड़ियों को कि प्रायद्वीपीय पठार के ऊपर बहुत सारी पहाड़ियां भी हैं, उनको भी राज्यों के साथ में हमको देखना है। तो इसके अंदर सबसे पहले देखें दोस्तों अरावली पहाड़ियां। अरावली पहाड़ियां दिल्ली से लेकर गुजरात तक जो है उत्तर पूर्व दिशा से दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर फैली हुई है। ये विश्व की सबसे प्राचीनतम अवशिष्ट वलित पर्वत श्रृंखला है। इसका मतलब ये सबसे प्राचीनतम भारत की नहीं विश्व की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है, जिसके अंदर जो है अवसादी चट्टाने, कायांतरित और आग्नेय तीनों ही चट्टाने पाई जाती हैं। इसके बाद देखें दोस्तों विंध्याचल पर्वत श्रृंखला जो पूर्व से पश्चिम की ओर अधिकांशतया जो है मध्य प्रदेश के अंदर फैली हुई है, थोड़ा सा भाग इसका छत्तीसगढ़ में भी है। तो अधिकांश रूप से ये पूर्व से पश्चिम की ओर फैली हुई मध्य प्रदेश की पहाड़ियां हैं। इसके दक्षिण में नर्मदा नदी बहती है और उसके दक्षिण के अंदर सतपुड़ा पहाड़ियां हैं और उससे आगे महादेव पहाड़ियां हैं। तो इस तरीके से सतपुड़ा और महादेव और बेकाल पहाड़ियां ये जो है नर्मदा और ताप्ती नदियों के मध्य में स्थित हैं। इसके बाद देखिए दोस्तों ताप्ती नदी आ जाती है और ताप्ती नदी के दक्षिण के अंदर अजंता पहाड़ियां हैं। तो अजंता पहाड़ियां जो है वो महाराष्ट्र के अंदर स्थित है। इसके बाद देखिए दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिमी तट पर जो पहाड़ियां स्थित है उनको कहते हैं पश्चिमी घाट, जिनका दूसरा नाम है महाराष्ट्र से लेकर के कर्नाटक तक सह्याद्री पर्वत श्रृंखला, नीलगिरी तक का नाम सह्याद्री पर्वत श्रृंखला है। और इसी से महाराष्ट्र के अंदर जो है दक्षिण पूर्व की ओर निकली हुई पहाड़ियां हैं, जो नासिक के पास से लेकर दक्षिण पूर्व में जाती है, उसका नाम है बालाघाट पहाड़ियां। इसके बाद देखें दोस्तों, बालाघाट पहाड़ियों से नीचे की तरफ चलें तो जो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट है, इन दोनों को जोड़ने वाली जो पहाड़ियां हैं वो है नीलगिरी पहाड़ियां। इसका मतलब जो पूर्वी घाट की पहाड़ियां हैं जैसे नल्लामलाई, महेंद्रगिरी, ये पूर्वी घाट की पहाड़ियां हैं जो प्रायद्वीपीय भारत के पूर्व में है और इसके आगे काफी चौड़ा मैदान है। इसके साथ ही देखें पश्चिमी घाट की नीचे की पहाड़ियां जो दक्षिण की पहाड़ियां हैं कन्याकुमारी तक, वो पहाड़ियों का नाम है कार्डेमम पहाड़ियां, अर्थात इलायची की पहाड़ियां, क्योंकि यहां पर इलायची की खेती बहुत अधिक होती है तो इनका नाम भी इलायची की पहाड़ियां हो गया। इसके साथ ही देखिए इलायची की पहाड़ियों से निकलकर तमिलनाडु की तरफ एक पहाड़ियां जा रही है, अन्नामलाई पहाड़ियां। तो इसको भी ध्यान देना है कि अन्नामलाई पहाड़ियां जो है वो इलायची की पहाड़ियों से ही निकल करके नीचे की ओर जाती है। दोस्तों इस इन पहाड़ियों के अंदर जो है कुछ दर्रे भी हैं, अर्थात पहाड़ी की चोटी में नीचा स्थान जब आ जाता है, यानी पहाड़ी नीची हो जाती है बीच में से, उसे हम दर्रा कहते हैं। तो अब इसके अंदर देखें जो मुंबई से लेकर नासिक तक जो राष्ट्रीय राजमार्ग और रेलवे मार्ग जाता है, वो दर्रा जो है वो है थालघाट दर्रा। तो इसके अंदर विशेष ध्यान देना है हमको, मुंबई से नासिक की ओर या भोपाल नागपुर की ओर जाने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है, तो थालघाट दर्रे से होकर गुजरता है। इसके बाद देखें मुंबई से लेकर पुणे की तरफ जो राष्ट्रीय राजमार्ग जा रहा है वो दर्रा कौन सा है, तो वो दर्रा है भोरघाट दर्रा। तो हमको ध्यान देना है मुंबई से पुणे मार्ग भोरघाट दर्रे से होके जा रहा है। इसके साथ ही हम देखें तो तिरुवनंतपुरम से लेकर यदि हम बात करें कि चेन्नई तक हमको जाना है तो उसके लिए जो राष्ट्रीय राजमार्ग जाएगा वो जाएगा पालघाट दर्रा, जो कि अन्नामलाई पहाड़ियों और नीलगिरी पहाड़ियों के मध्य से होकर के जाता है, कार्डेमम पहाड़ियों के को पार करता हुआ, तो इसको कहते हैं पालघाट दर्रा। तो इसके अंदर हमें ध्यान देना है दोस्तों कि ये जो पहाड़ियां हैं पूर्वी घाट की कौन कौन सी है, नल्लामलाई और महेंद्रगिरी, और पश्चिमी घाट की पहाड़ियां जो मुख्य रूप से है वो सह्याद्री पर्वत श्रृंखला। इसके अंदर देखें दोस्तों जो प्रायद्वीप का भारत का भाग है वो है शिलोंग का पठार, और मेघालय के अंदर ये जो पहाड़ियां हैं शिलोंग के पठार के ऊपर, ये भी प्रायद्वीपीय भारत की पहाड़ियां ही हैं, जिसको पिछली स्लाइड में भी हमने देखा था, गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियां, जो कि कीपाकार आकृति में है और विश्व की सबसे ज्यादा वर्षा खासी पहाड़ियों के मासिनराम में होती है। तो चलिए आगे देखते हैं अन्य प्रायद्वीपीय भारत की पहाड़ियां और चोटियां। तो आइए इसके अंदर देखें दोस्तों, जो महादेव पहाड़ी है जो हमने देखी थी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के अंदर, जो मध्य भारत की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ इसी महादेव पहाड़ी पर है, जो कि 1350 मीटर है। यदि हम दक्षिणी भारत की बात करें तो दक्षिणी भारत के अंदर जो सह्याद्री पर्वत श्रृंखलाएं महाराष्ट्र के अंदर, उसकी सबसे ऊंची चोटी है कलसुबाई, जो महाराष्ट्र के अंदर है, बालाघाट पहाड़ी से नीचे की ओर। अब दक्षिणी भारत के अंदर देखें दोस्तों तो देखिए दोदा बेटा जो कि अन्नामलाई की चोटी है और यह है 2637 मीटर। इसके बाद देखिए दोस्तों, अन्नामलाई और कार्डेमम पहाड़ियों के पास एक चोटी और है जो दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी है, वो है अन्नाईमुडी चोटी और इसकी ऊंचाई है दो मीटर। इसके साथ ही हम देखें कि तमिलनाडु के अंदर कुछ पहाड़ियों के क्रम मिलते हैं। सबसे इधर अन्नामलाई चोटी जो जो हमने देखी थी और अन्नामलाई में अन्नाईमुडी चोटी जो है उसको हम देखें, और इसके बाद अन्नामलाई श्रृंखलाओं के थोड़ा उत्तर पूर्व की ओर चलें तो फिर आती है पालनी पहाड़ियां, फिर आती है शिवराय पहाड़ियां और जावदी पहाड़ियां। इन चारों का क्रम जो है पूछा जाता है कि सबसे दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियां हैं, उसके बाद पालनी पहाड़ियां हैं, उसके बाद शिवराय पहाड़ियां हैं और उसके बाद जावदी पहाड़ियां हैं। तो तमिलनाडु के अंदर इनका उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर की ओर भी क्रम कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो इनका क्रम हम, हमको ध्यान रखना है। इसके बाद देखिए नल्लामलाई पहाड़ियां हमने पिछली स्लाइड में देखी थी। अब महेंद्रगिरी पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी जो है 1501 मीटर महेंद्रगिरी के नाम से ही प्रसिद्ध है। अब गढ़जात पहाड़ियों में जो सबसे ऊंची चोटी हम देखें तो वो है मलयगिरी, वो है पूर्वी घाट के अंदर सबसे ऊंची चोटी ग्यारह मीटर ऊंची है। तो इन चोटियों को भी हमको ध्यान देना है कि पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कई किताबों में महेंद्रगिरी को दे रखा है, जबकि गढ़जात पहाड़ियों को यदि हम पूर्वी घाट में मानते हैं तो फिर ग्यारह मीटर की जो है मलयगिरी चोटी को सबसे ऊंचा मानना पड़ेगा। तो इस तरीके से हमारी दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी ध्यान रखनी है अन्नाईमुड़ी, और सह्याद्री पर्वत श्रृंखलाओं की सबसे ऊंची चोटी भी याद रखनी है कलसुबाई, और पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी भी याद रखनी है मलयगिरी। तो ये तीन ध्यान रखना है हमको। तो आगे चलते हैं साथियों संभावित प्रश्नों पर जो कुछ अभी तक हमने पढ़ा है उसमें से देखिए कोयम्बटूर का पठार किस राज्य में स्थित है। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों केरल, मध्य प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु में से कोयम्बटूर का पठार कहां पर स्थित है? तो कोयम्बटूर जो शहर है वो तमिलनाडु में स्थित है और मानलद के पठार के ऊपर कोयम्बटूर है, जिसको मानलद के पठार को कोयम्बटूर के पठार भी कहते हैं, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो अगला प्रश्न पे चलें। अगले प्रश्न में विंध्याचल पर्वतमाला किस राज्य में स्थित है? तो इनमें से चार राज्यों में से बताना है, केरल, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। तो विंध्याचल पर्वतमाला का अधिकांश भाग मध्य प्रदेश में स्थित है, तो यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे चलें। तो इस संभावित प्रश्न को देखिए कि पश्चिमी घाट पर्वत और पूर्वी घाट पर्वतों को जोड़ने वाली पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट को जोड़ने वाली पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अजंता, नीलगिरी, पालनी और शेवराई। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, नीलगिरी मैंने बताया भी था कि नीलगिरी पहाड़ियां पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट को जोड़ती हैं। चलिए अगले प्रश्न पे आइए। छोटा नागपुर का पठार किस राज्य में स्थित है? तो मुख्य रूप से छोटा नागपुर का पठार का विस्तार कौन से राज्य में है? यहां पर है झारखंड, कर्नाटक, पंजाब और मध्य प्रदेश। तो यह है झारखंड के अंदर, जिसको हम भारत का रूर प्रदेश और भारत का खनिजों का अजायब घर भी कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं तटीय मैदान पर। तो हमारे पर्वतीय प्रदेश, महान मैदान और प्रायद्वीपीय पठार जो मुख्य तीन भाग हैं वो हो चुके हैं। अब तटीय मैदान और द्वीप समूह की बात हम करेंगे तो सबसे पहले लेते हैं तटीय मैदान इसका। तो इसमें देखिए यहां पर कच्छ की खाड़ी और यहां पर सर क्रीक से लेकर कन्याकुमारी तक और कन्याकुमारी से लेकर यहां पर गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा, सुंदरवन के डेल्टा तक, पश्चिम बंगाल तक पूरा तटीय मैदान फैला हुआ है। अब इस भाग के अंदर हम बात करें तो कन्याकुमारी, कच्छ की खाड़ी से लेकर कन्याकुमारी तक, यहां से लेकर कन्याकुमारी तक का जो मैदान है वो 1500 किलोमीटर लंबा है और इसकी चौड़ाई, यहां पर पर्वत श्रृंखलाएं हैं अधिकांश क्षेत्र में, तो इसकी चौड़ाई कम है। तो यहां पर जो चौड़ाई है 50 से 80 किलोमीटर तक का क्षेत्र है इसकी चौड़ाई का, लेकिन जो औसत चौड़ाई है वो चौसठ किलोमीटर है। इसके बारे में तथ्यात्मक प्रश्न पूछा गया है कि पश्चिमी मैदान और पूर्वी मैदान में से कौन सा कम चौड़ा है या अधिक चौड़ा है। तो ये पश्चिमी मैदान जो है पर्वत श्रृंखलाएं होने के कारण चौड़ाई कम है और इसकी औसत चौड़ाई चौसठ किलोमीटर है। ये मैदान, इसको ध्यान दें कि ये मैदान निमज्जित और उमज्जित मैदान है। इसका मतलब ये भाग कच्छ का जो प्रायद्वीप वाला भाग है ये सागर में से थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है, इसको कहते हैं उमज्जन। यानी महासागर में डूबा हुआ भाग, सागर ये भाग ऊपर उठ करके महाद्वीप का भाग बन जाए, महाद्वीप का हिस्सा बन जाए, तो इस क्रिया को, इस घटना को हम कहते हैं उमज्जन। तो कच्छ का जो प्रायद्वीप है ये एक उमज्जित मैदान है, जबकि सौराष्ट्र का प्रायद्वीप और कोंकण का जो तट है, तटीय मैदान है, ये एक निमज्जित मैदान है। पहाड़ियों से फिर जा जा के मिट्टी जम गई और ये मैदान बना। इसका मतलब यहां पर चट्टानें नीचे बैठी हुई है। पहले स्थल भाग थी, अब वर्तमान में ये पानी में डूब चुकी है। इसी कारण से यहां पर जो द्वारिका के महल हैं वो नीचे डूबे हुए मिलते हैं, क्योंकि वो भाग पहले स्थल खंड का भाग था, अब वर्तमान में नीचे बैठ गई है चट्टानें। तो इसका एक साक्ष्य प्रमाण के रूप में हमको द्वारिका के महल के रूप में दिखता भी है। तो इस तरीके से ये एक निमज्जित और उमज्जित मैदान कहा जाता है। चलिए इसमें चलते हैं आगे। तो इसमें देखें साथियों कि जो गुजरात का मैदान है वो सौराष्ट्र के पश्चिम वाला जो भाग है वो एक निमज्जित मैदान है। जैसा मैंने पिछली वाली स्लाइड में भी मैप में बताया था कि उस क्षेत्र के अंदर द्वारिका के जो महल है वो पानी में डूब गए हैं, यानी पहले तो वो धरातल का भाग थे, आज वो निमज्जित हैं, यानी कुछ भाग स्थल भाग नीचे चला गया है, समुद्र के पानी के अंदर डूब गया है। अब इसके अंदर देखिए कोंकण का मैदान जो कि दमन द्वीप से लेकर यानी खंबात की खाड़ी से लेकर गोवा तक का कहलाता है, 500 किलोमीटर लंबा है। ये एक निमज्जित मैदान है, ये भी नीचे की ओर डूबा है। और मालाबार का मैदान देखें, जो कन्नड़ और केरल का मैदान को बोलते हैं, तो कन्नड़ का मैदान गोवा से लेकर मैंगलोर तक और मैंगलोर से लेकर के और कन्याकुमारी तक, जिसको विशेष रूप से मालाबार का मैदान बोला जाता है, ये मैदान जो है वो उनकी लंबाई 225 और 500 किलोमीटर है। इन मैदानों के ऊपर जो रेत मिलती है तटीय भागों में, इसके अंदर बहुत ही बहुमूल्य आणविक खनिज जो कि रेडियो सक्रिय पदार्थ हैं, थोरियम, ये पाया जाता है। और इसकी रेत को हम क्या कहते हैं? मोनाजाइट। इसको ध्यान देना है, लिख लीजिए आप लोग, इसी रेत को क्या नाम है? मोनाजाइट, जो कि किसका अयस्क है, इसमें से क्या निकाला जाता है? थोरियम नामक पदार्थ, रेडियो सक्रिय पदार्थ। अब इसके अंदर देखिए दोस्तों, कन्याकुमारी से लेकर जो केरल का तट है उसके ऊपर कुछ झीलें मिलती है, अर्थात इसके क्षेत्र के अंदर तट के पास थोड़ा दूरी पर मिट्टी और प्रवाल भित्तियां, चूना पत्थर के जो द्वीप है, कोरल मूंगा जीव है, वो एक दीवार बना देते हैं और तट और उस दीवार के मध्य पानी इकट्ठा हो जाता है, जिसे हम कहते हैं लेगून झील। और इसको केरल के अंदर विशेष नाम है कयाल के नाम से जाना जाता है। और एक जो कयाल है केरल के तट पर सबसे लंबी कयाल, सबसे ज्यादा बड़ी कयाल, उसको कहते हैं वेम्बनाड कयाल। इस कयाल के अंदर पेरियार नदी अपना जल विसर्जित करती है। तो चलते हैं अगले तथ्यों पर। इसके अंदर देखिए दोस्तों पूर्वी तट, तो पूर्वी तट जो है वो कन्याकुमारी से लेकर और गंगा के डेल्टा तक, बांग्लादेश की सीमा तक स्थित है। इसके अंदर देखें तो ये तटीय मैदान स्वर्ण रेखा नदी से कन्याकुमारी तक लगभग अठारह सौ किलोमीटर लंबा है और इसकी औसत चौड़ाई देखिए 160 से 480 किलोमीटर है। अर्थात यहां पर जो नदियों के डेल्टा का क्षेत्र है, जैसे महानदी का डेल्टा, गोदावरी नदी का डेल्टा, कृष्णा नदी का डेल्टा, कावेरी नदी का डेल्टा, उस प्रदेश के अंदर गोदावरी नदी के डेल्टा के अंदर ये 480 किलोमीटर तक चौड़ाई है इसकी। जबकि पश्चिमी मैदान को हमने देखा था, तटीय मैदान को, तो अधिकतम इसकी 80 किलोमीटर चौड़ाई थी और औसत चौड़ाई चौसठ थी, जबकि यहां पर काफी चौड़ा है। इसका मतलब यहां पर जो पहाड़ियां हैं, जो पूर्वी घाट हैं, वो काफी अंदर हैं। तो चलते हैं इसके और तथ्यों पर। अब देखिए ये वाला जो मैदान है वो उमज्जन का परिणाम है। इसका मतलब पूर्वी भाग जो है ऊपर उठा है और पश्चिमी भाग जो है वो नीचे की तरफ गया है, तो वो निमज्जन का परिणाम है अधिकांश भाग, और पूर्वी भाग के अंदर अधिकांश भाग जो है उमज्जन का परिणाम है। तो इसको यदि हम देखें तो इसको, इस पूर्वी मैदान को भी अलग-अलग भागों में बांटा जाता है। तो ये उत्कल का जो मैदान है वो 400 किलोमीटर लंबा है और उत्तर में स्वर्ण रेखा नदी से लेकर ऋषिकुल्य नदी तक, दक्षिण तक जो है इस मैदान को कहते हैं उत्कल का मैदान, जो कि विशेष रूप से पश्चिमी बंगाल और उड़ीसा के अंदर स्थित है। चिल्का झील जो है इसका एक विशेष भाग है जो उत्कल का मैदान है। यहां पर चिल्का झील जो भारत की तटीय सबसे बड़ी खारे पानी की झील भी है, ये भी एक लेगून झील है। इसका मतलब प्रवाल भित्तियों ने और मिट्टी के जमा होने से तट के पास एक दीवार बन गई और तट और इस भित्ति के मध्य में पानी भर गया, जिसे हम लेगून झील कहते हैं। और इसी क्षेत्र के अंदर महानदी का डेल्टा भी स्थित है, यानी उत्कल के मैदान में ही महानदी का डेल्टा और चिल्का झील स्थित है। चलिए आगे चलते हैं। पूर्वी तटीय मैदान का एक भाग है जो कि महानदी के डेल्टा से नीचे लेकर और पुलिकट झील तक है, जिसको हम कहते हैं उत्तरी सरकार का मैदान। तो उत्तरी सरकार का भी मैदान जो है ये ऋषिकुल्य नदी से लेकर के पुलिकट झील तक फैला हुआ है 725 किलोमीटर की लंबाई में। इसके अंदर ध्यान देना है दोस्तों, यहां पर जो है कृष्णा नदी, गोदावरी नदी का डेल्टा स्थित है और इसी क्षेत्र के अंदर इस मैदान की सबसे ज्यादा चौड़ाई भी है। तो इसको देखें, ये वाला जो आगे निकला है ये गोदावरी नदी का डेल्टा है और यहां पर कृष्णा नदी का डेल्टा है। तो ये आंध्र प्रदेश के अंदर स्थित है दोनों ही, गोदावरी नदी का डेल्टा और कृष्णा नदी का डेल्टा। चलिए आगे चलते हैं। पूर्वी मैदान का सबसे दक्षिणी भाग जो कि आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील से लेकर कन्याकुमारी तक तमिलनाडु के अंदर फैला हुआ है, मुख्य रूप से 675 किलोमीटर की लंबाई में। तो इसके अंदर देखें दोस्तों, यहां पर कावेरी नदी का डेल्टा, पेन्नार का और वेगई का डेल्टा, जो पेन्नार और वेगई छोटी नदियां हैं, लेकिन कावेरी नदी काफी बड़ी नदी है और इसका डेल्टा जो है ये श्रीलंका की तरफ निकला हुआ है। तो ये यहां पर भी काफी चौड़ा मैदान स्थित है। तो इन मैदानों के अंदर विशेष रूप से काफी उपजाऊ मैदान है ये, और इन मैदानों में चावल की खेती बहुत ही प्रसिद्ध है। अब देखते हैं कुछ संभावित प्रश्न। देखिए दोस्तों, गारो, खासी, जयंतियां पहाड़ियां निम्नलिखित में से किसका भाग है? तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, हिमालय का, शिवालिक का, प्रायद्वीपीय पठार का और उत्तरी मैदान का। तो मैंने आपको बताया था कि ये जो शिलोंग का पठार है, मेघालय का पठार है, ये किसका भाग है? तो पहाड़ियां भी उसी का भाग होगी, तो ये प्रायद्वीपीय पठार का भाग है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित दर्रा है। तो नीलगिरी और अन्नामलाई के पहाड़ियों के बीच में कौन सा दर्रा स्थित है, हमें ध्यान देना था। और उससे तिरुवनंतपुरम से यानी केरल की तरफ से तमिलनाडु की तरफ मार्ग बने हुए हैं जाने के। तो ये कौन सा दर्रा है? इसमें से देखें थालघाट, भोरघाट, पालघाट और गोरम घाट। तो इसके अंदर दर्रा आ जाएगा पालघाट। चलिए आगे चलते हैं अगले तथ्यों पर। तो देखिए दोस्तों, तटीय मैदान के बाद एक भौतिक प्रदेश हमारा और बच जाता है जो तटीय मैदान के साथ ही पढ़ा जाता है, द्वीप समूह। तो इसके अंदर अरब सागर के अंदर जो मुख्य द्वीप है हमारे वो है लक्षद्वीप। तो लक्षद्वीप में देखें, भारत के पश्चिम में जो अरब सागर का भाग है वहां पर प्रवाल भित्तियों से यानी चूना पत्थर से निर्मित लक्षद्वीप के बहुत सारे द्वीप स्थित हैं। इसकी राजधानी है कावारती, इसको ध्यान देना है। और इसका सबसे दक्षिणी बड़ा द्वीप है वो है मिनिकॉय।
इस दो चीजों को हमको विशेष ध्यान देना है। एक तो लक्षद्वीप की राजधानी कौन से द्वीप पर स्थित है? कवारती पर। दूसरा है इसका दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? वो है मिनिकॉय। तो इसके अंदर बड़ा देखें, देखिए मिनिकॉय द्वीप यहां पर है। हमने भारत के परिचय के अंदर कि जो कावारती है और मिनिकॉय द्वीप है उसके मध्य में जो जल मार्ग है उसको चैनल के नाम से जानते हैं, और वो था नौ डिग्री चैनल। और ऐसे ही मिनिकॉय द्वीप और नीचे मालदीव्स जो देश है उसके मध्य में जो जलमार्ग है उसे हम आठ डिग्री चैनल कहते हैं। तो ये विशेष ध्यान देना है कि लक्षद्वीप कौन से महासागर में स्थित है, कौन से सागर में स्थित है, अरब सागर में। इसकी राजधानी क्या है और इसके आसपास के मुख्य बड़े द्वीपों का नाम और चैनल का नाम ध्यान रखना है। चलिए आगे चलते हैं। इसके भारत के पूर्वी भाग के अंदर जो द्वीप समूह है वो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। इसके बड़े रूप में देखें तो उत्तरी भाग के अंदर अंडमान द्वीप समूह है और दक्षिणी भाग के अंदर निकोबार द्वीप समूह है। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों, जो लिटिल अंडमान है और जो पोर्ट ब्लेयर वाला जो लोअर अंडमान है, निचला अंडमान है, इसके मध्य में से एक चैनल है जो हमने देखा था डक्कन पास के नाम से। अब देखिए दोस्तों, जो निचला अंडमान है उसी पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी वो भी स्थित है, जिसको कहते हैं पोर्ट ब्लेयर। तो ये पोर्ट ब्लेयर कौन से द्वीप पर स्थित है? वो है निचले अंडमान पर। इसी तरीके से देखें छोटा अंडमान और कार निकोबार द्वीप समूह, इसके मध्य है दस डिग्री चैनल। तो इनको ध्यान देना है कि ये चैनल कौन कौन से द्वीपों के मध्य स्थित है। और बंगाल की खाड़ी के अंदर ये सारे जो द्वीप स्थित हैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह, ये ज्वालामुखी द्वीप और प्रवाल भित्तियों से बने हुए द्वीप हैं। इसके अंदर एक वर्तमान में भारत का सक्रिय ज्वालामुखी भी है जिसको कहते हैं हम बैरन द्वीप। तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह के उत्तरी भाग में, उत्तर पूर्वी भाग के अंदर स्थित है। तो इसको ध्यान देना है कि भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप जो है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। चलिए आगे चलते हैं। राज्य और राजधानियां, इससे संबंधित प्रश्न हमने प्रारंभ में देखे भी थे। तो भारत के विभिन्न राज्य और राजधानियां आपको विशेष रूप से एटलस से और इस पीपीटी के माध्यम से याद करनी है। तो आइए फटाफट देखते हैं इनको। अब देखिए दोस्तों, जम्मू कश्मीर जो राज्य है वर्तमान में दो भागों में बढ़ चुका है केंद्र शासित प्रदेशों के अंदर। जम्मू कश्मीर को अलग कर दिया गया है और लद्दाख को अलग कर दिया गया है यहां से। तो इन दोनों की अलग अलग राजधानियां हमको पता होनी चाहिए, वर्तमान में बना है। तो इसके अंदर ध्यान देना है कि जम्मू कश्मीर की राजधानी जो ग्रीष्मकाल में है वो श्रीनगर है और जो शीतकाल की राजधानी है वो जम्मू है। तो इसको ध्यान देना है शीतकाल और ग्रीष्मकाल के आधार पर। ऐसे ही दो राज्य हैं, पंजाब और हरियाणा। इन दोनों की राजधानी जो है हमारा केंद्र शासित प्रदेश भी है चंडीगढ़। वर्तमान में भी दोनों की राजधानी अभी भी चंडीगढ़ ही है। हरियाणा की राजधानी अब धीरे धीरे विस्थापित कर रहे हैं पंचकुला में, लेकिन बन जाएगी तब हमको ध्यान देना है। अभी कौन सी है? चंडीगढ़, और चंडीगढ़ खुद भी एक केंद्र शासित प्रदेश है। इसके साथ साथ हम देखें राजस्थान की राजधानी हम सब जानते हैं जयपुर, और गुजरात की राजधानी गांधीनगर।
अहमदाबाद नहीं है, ये ध्यान दीजिएगा, अहमदाबाद ज्यादा फेमस है लेकिन गांधीनगर इसकी राजधानी है। चलिए आगे चलते हैं। तो अब देखिए दोस्तों महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई, सभी जानते हैं आप लोग। इसके बाद गोवा की राजधानी, गोवा की राजधानी है पणजी, ये ध्यान देखिए, पणजिम या पणजी दोनों ही नामों से जाना जाता है इसको। इसके बाद देखिए दोस्तों कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु और केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, जो बिल्कुल कन्याकुमारी के पास में है दक्षिण में। इसके बाद देखिए पूरब की तरफ, तो इसके अंदर देखिए दोस्तों लद्दाख की राजधानी, इसकी भी दो बनाई गई है, ग्रीष्मकालीन अलग और शीतकालीन अलग। तो लद्दाख की राजधानी जो शीतकाल में रहेगी वो है इस स्कार्टू, और लेह जो है वो ग्रीष्मकालीन राजधानी रहेगी। तो यहां पर दो राजधानियां हैं लद्दाख की, स्कार्टू जो शीतकाल में और लेह जो ग्रीष्मकाल में। इसके बाद देखें दोस्तों हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला, उत्तराखंड की राजधानी देहरादून और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ। इसके बाद देखिए बिहार की राजधानी पटना, ये सब आपको ध्यान है, और पश्चिमी बंगाल की राजधानी कोलकाता। तो इन राज्यों की राजधानियां मैच करवाते हैं, कई बार जोड़ा बना के देते हैं। तो चलिए आगे फटाफट देख लेते हैं अन्य राज्यों की राजधानियों को। तो इसमें देखिए सिक्किम की राजधानी गैंगटोक, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर और नागालैंड की राजधानी कोहिमा, मिजोरम की राजधानी जो है आइजोल और उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर। अन्य राज्यों की राजधानियां देखें तो इसके अंदर देखिए असम की राजधानी दिसपुर, मेघालय की राजधानी शिलोंग, मणिपुर की राजधानी इंफाल और त्रिपुरा की राजधानी अगरतला। इसके बाद झारखंड की राजधानी रांची और छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर। तो इन राजधानियों को हमको ध्यान देना है, रिपीट कर करके, वैसे आपको याद भी होगी, और रिपीट कर करके इसको देखना है। अब अन्य राज्यों की जो बचे हुए राज्य हैं उनमें देखें आंध्र प्रदेश की राजधानी और तेलंगाना की राजधानी वर्तमान में क्या है, हैदराबाद। जबकि आंध्र प्रदेश की राजधानी में अमरावती में बाद में शिफ्ट किया जाएगा। अभी यहाँ के जो आवश्यक भवन निर्माण वगैरह यहाँ पर चल रहा है, तो इसको ध्यान देना है। इसके बाद देखिए तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई और केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी जो पंडिचेरी है उसकी राजधानी है पुदुचेरी। इसके बाद देखिए लक्षद्वीप जो केंद्र शासित प्रदेश है उसकी राजधानी है कवारती। तो चलिए आगे चलते हैं अन्य राज्यों पर। अब मध्य भारत का एक राज्य बच गया सबसे दूसरे नंबर का सबसे बड़ा मध्य प्रदेश, जिसकी राजधानी है भोपाल। उसके बाद दो केंद्र शासित प्रदेश और हैं, दमन और दीव, तो इसकी राजधानी दमन है, और दादरा और नागर हवेली इसकी राजधानी है सिलवासा। तो इस तरीके से सभी हमारे जो राज्य हैं 28 वर्तमान में, पहले 29 थे, जम्मू कश्मीर को तोड़ दिया गया है तो 28 राज्य हैं उनकी राजधानी और 9 केंद्र शासित प्रदेश बन गए, उन सभी की राजधानी हमको ध्यान देनी है। दिल्ली और चंडीगढ़ की राजधानियां दिल्ली और चंडीगढ़ ही है, बाकी राजधानियां मैंने 7 केंद्र शासित प्रदेशों की भी आपको बता दी है। तो इस तरीके से राजधानियों को विशेष ध्यान देना है, क्योंकि 2009 के अंदर 3 प्रश्न राजधानियों से संबंधित पूछे गए थे।
अब संभावित प्रश्नों पे चलते हैं। तो इसके अंदर देखिए भारत का कौन सा भूआकृतिक भाग प्राचीनतम है? तो भारत के अंदर कौन सा इन प्रदेशों में से प्राचीनतम चट्टानों से युक्त है? तो उत्तरी पर्वतीय प्रदेश, गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार और तटीय मैदान। तो इनके अंदर देखिए सभी क्षेत्रों के अंदर, तीनों के अंदर अवसादी चट्टानों की प्रधानता है, जबकि प्राचीनतम जो चट्टाने हैं गोंडवाना लैंड की वो प्रायद्वीपीय भारत में है। तो यही सबसे प्राचीन भाग हमारा हो जाएगा। भारत का प्राचीनतम पर्वत क्रम कौन सा है? तो इसके अंदर देखिए हिमालय, अरावली, विंध्याचल और सतपुड़ा। तो इसके अंदर देखिए दोस्तों सबसे प्राचीनतम विश्व का, न केवल भारत का, विश्व का भी अरावली ही है। तो इसको ध्यान देना है। चलिए अब विगत परीक्षाओं में आए हुए प्रश्न जो हमने देखे थे उनका आंसर आप स्वयं ही दे देंगे, जो कि राजधानियों से संबंधित है। हैदराबाद आंध्र प्रदेश की राजधानी है और पणजी किसकी राजधानी है? गोवा की राजधानी। तो चलिए ये आंसर हो गया। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तराखंड राज्य की राजधानी है। तो उत्तराखंड राज्य की राजधानी कौन सी है? इसमें देखें शिमला है हिमाचल प्रदेश की और देहरादून है कौन सी? उत्तराखंड की। तो नैनीताल इसका शहर है, मनाली जो है वो हिमाचल प्रदेश का शहर है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से कौन सा शहर विसंगत है? यानी निम्न में से जो शहर विसंगत है, इसका मतलब यहां पे हैदराबाद राजधानी शहर है, भोपाल राजधानी शहर है, अहमदाबाद राजधानी शहर नहीं है, प्रसिद्ध औद्योगिक क्षेत्र शहर है, और ईटानगर ये भी राजधानी शहर है। तो तीन राजधानी शहर है, एक औद्योगिक नगर है, तो यह है अहमदाबाद ही विसंगत हो जाएगा। तो इस प्रकार भारत के भौतिक प्रदेशों में से मुख्य मुख्य जानकारियों के साथ आपको ध्यान देना है, प्रश्नों के प्रवृत्ति पर भी, प्रश्नों के नेचर पर भी। तो हम प्रश्नों के नेचर के ध्यान में रख करके हमारी तैयारी करें। आज इतना ही दोस्तों, फिर अन्य जानकारियों के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे आगे आने वाले सभी यूट्यूब अपडेट्स, वीडियोस, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें।